जया जी जो हैं उनकी घरेलू थोड़ा सा प्रॉब्लम है, वो चिड़चिड़ी हो गई हैं, उनकी मजबूरी है। ऐश्वर्या राय जो वर्ल्ड की सुंदरी है, वर्ल्ड की बहुत बड़ी सुंदरी और जो टॉप की स्टार रही, और जो जया जी रही हैं कभी भी स्टार अभिनेत्री नहीं रही हैं, ये खलनायिका रही हैं, खलनायिका। दस दिन में इनकी तीन बार बहस है धनखड़ जी से, दस दिन में तीन बार। जैसे एक गाना है, इनकी शोहरत है नई नई और ये लहजा बता रहा है, ये लहजा बता रहा है, इनकी शोहरत है नई नई। और रेखा, रेखा जी को, रेखा जी एक अभिनेत्री थी, जाने कितनी रेखाएं मिट गई हैं, जाने कितने टैलेंट आ रहे थे सपा में, राज्यसभा में मिट गए। ये एक एजेड हो गई हैं, इनकी पढ़ नहीं रही, कह नहीं कलाकार शरीर की भाषा घर पे नहीं कर पा रही, ये बोलती जा रही हैं, इनका काम हो गया बड़बड़ाना, कहना नहीं चाहिए, बड़बड़ाना काम हो गया। इनकी जैसे एज बढ़ रही, बोलना ज़्यादा काम कम। अमिताभ बच्चन बेचारे उतने खामोश है। समाजवादी पार्टी में इनका कोई योगदान नहीं है, ये सिर्फ ये इनका एक सम्मान है। और याद रखिएगा, ऐश्वर्या राय की शादी अमिताभ बच्चन के लड़के से हुई थी, ना कि जया बच्चन के लड़के से।
राज्यसभा से एक और तस्वीर सामने आई है जहां पर समाजवादी पार्टी की सांसद जया बच्चन सभापति जगदीप धनखड़ से बहस करती हुई नजर आ रही हैं। उनका ये कहना है कि सभापति ने जो टोन का इस्तेमाल किया वो ठीक नहीं है। ऐसे में जया बच्चन हंगामा कर रही हैं और लगातार ये कह रही हैं कि सभापति को उनसे माफी मांगनी होगी। तो वहीं दूसरी ओर सभापति जगदीप धनखड़ ने ये कहा कि भले ही आप एक सेलिब्रिटी हो, लेकिन जो सदन का नियम है उसका आपको अनुपालन करना होगा। ऐसे में हमारे साथ जुड़ चुके हैं वरिष्ठ पत्रकार अजय जी और इनसे हम जानेंगे कि आखिर ऐसा राज्यसभा में हुआ क्या जिसकी वजह से जया बच्चन ये कह रही हैं कि आपकी जो टोन है, यानी कि सभापति की जो टोन है वो ठीक नहीं है और बाकायदा इसको लेकर के बहस छिड़ चुकी है। आ, स्वागत है सर आपका। क्या कहेंगे जया बच्चन जिस तरीके से रोज सदन में हंगामा करती हुई नजर आती हैं, कभी jaya amitabh bachchan अपने ही नाम को लेकर के ये कह पड़ती हैं कि आप क्या इतना भी समाज को ये नहीं पता कि स्त्री की कोई पहचान नहीं होती, कि बार-बार उनके साथ अमिताभ बच्चन का नाम जोड़ा जाता है। आज वो सभापति से ये कह रही हैं कि हम एक स्कूल के बच्चे नहीं हैं, क्या आप इस टोन में हमसे बात करेंगे? क्या कहेंगे इस पे?
देखिए, हम बता दें कि धनखड़ साहब को भी समझना चाहिए। देखिए, जया जी जो हैं उनकी घरेलू थोड़ा सा प्रॉब्लम है, वो चिड़चिड़ी हो गई हैं, उनकी मजबूरी है। और उनका जो लहजा है, एक्चुअली में मेन वजह है उन्होंने कहा उनका लहजा सही नहीं, क्योंकि उनका लहजा जो है ऐश्वर्या राय जो वर्ल्ड की सुंदरी है, वर्ल्ड की बहुत बड़ी सुंदरी और जो टॉप की स्टार रही, और जो जया जी रही हैं कभी भी स्टार अभिनेत्री नहीं रही हैं, ये खलनायिका रही हैं, खलनायिका। शोले में भी खलनायिका थी, स्टार वो थे हेमा मालिनी उधर। इन्होंने जो बात कही है कि ये एक्चुअली में अपने को हाईलाइट होना चाहती हैं। बे दस दिन में इनकी तीन बार बहस है धनखड़ जी से, दस दिन में तीन बार। आज इन्होंने ये भी कह दिया कि मैं अपसेट, ये भी इन्होंने कह दिया। वास्तव में अपसेट हैं, इस चीज़ का सांसदों को ध्यान रखना चाहिए, क्यों खुद भी कह चुके हैं अपसेट। दूसरी उन्होंने कहा कि जो अध्यक्ष हैं ये अन्नदाता नहीं, तो आप उन्हें अन्नदाता कैसे समझ रहे हैं? अन्नदाता नहीं, आज तक किसी भी आपको बताना है किसी सांसद ने अन्नदाता नहीं कहा, ये कहने अन्नदाता नहीं, इनको एक्चुअली में गलत फहमी है। दूसरा इनका ये भी कहना है कि इनका जो लहजा है वो सही नहीं है। तो आपको बताएं लहजा का आपको बताना है, एक वो है बिल्कुल से एक जैसे एक गाना है, इनका, इनकी, इनकी शोहरत है नई नई और ये लहजा बता रहा है, ये लहजा बता रहा है इनकी शोहरत है नई नई है शब्द दौलत, मगर हमने शोहरत वाली बात कही। दूसरा आज इन्होंने कहा कि मैं एक कलाकार हूँ, शरीर की भाषा और भावों को समझता, समझती हूँ। देखिए बिल्कुल गलत बात है कि ये शरीर के भावों को नहीं समझती हैं और कलाकार हैं। रियल लाइफ और रियल लाइफ में अंतर है। अगर आपको कलाकारी ही दिखलानी है तो आप कोई यहाँ पर कोई भी एक काम किया हो लाइफ में, एक काम, मैं बहुत छोटा सा बता रहा हूँ, हेमा मालिनी है, उसने मथुरा में इतना काम किया विधवाओं में, ममता बनर्जी से कह दिया था आपके यहाँ के, तो ममता बनर्जी ने कहा था कि देखिए ये इनके उद्गार हैं। ममता बनर्जी हमेशा हेमा मालिनी की इस बात में, जबकि हेमा मालिनी के कहने के लहजा था कि आपके यहाँ के लोग विधवा आते हैं, विधवाओं, यही एक वजह है सबसे ज़्यादा वोट से जीत करके आई, कार्यकर्ताओं से उनकी पटती नहीं है हेमा मालिनी के, भाजपा के नेताओं से, मगर उनमें कभी आरोप नहीं लगा, उन्होंने काम किया इसलिए इनकी ये पोजीशन है। ये आज दिन तक ये हमेशा क्या है, देखिए मैं आपको बता रहा हूँ, चार लोग ऐसे हैं जो दानी थे। एक तो नितिन मुकेश साहब बहुत दानी थे, नितिन मुकेश साहब आप समझ गए होंगे बड़ा। दूसरे वास्तव में जो हैं वो अमिताभ बच्चन जी, ये भी। तीसरे नेताजी, नेताजी भी बात को इन, इन ये लोग दानी हैं, इनकी हमेशा लोगों पे कृपा रही। और रेखा जी, रेखा जी को, रेखा जी एक अभिनेत्री थी, जाने कितनी रेखाएं मिट गई हैं, जाने कितने टैलेंट आ रहे थे सपा में, राज्यसभा में मिट गए। ये एक एजेड हो गई हैं, इनकी पढ़ नहीं रही, कह नहीं कलाकार शरीर की भाषा घर पे नहीं कर पा रही। आप ऐश्वर्या राय जैसी अभिनेत्री, जो वर्ल्ड की अभिनेत्री है, वर्ल्ड की कभी अभिनेत्री नहीं, नहीं india, वो गुड्डी दूसरी थी, वो गुड्डी एक सहनायिका थी, ये जया बच्चन नहीं है सहनायिका। इनको अपने हस्बैंड के नाम पे भी आपत्ति है, जबकि वही एफिडेविट में लगा। आपको मालूम अमिताभ बच्चन ने भी दबे जमान इस पे हल्का सा ये बोलती जा रही हैं, इनका काम हो गया बड़बड़ाना, कहना नहीं चाहिए, बड़बड़ाना काम हो गया। इनकी जैसे एज बढ़ रही, बोलना ज़्यादा काम कम। अमिताभ बच्चन बेचारे उतने खामोश हैं, वो गम में हैं, गम में हैं इसलिए खामोश हैं। और ये क्या कह रहे हैं, स्कूल के बच्चे नहीं, बच्ची नहीं। तो आप ये समझ लीजिए, ये आपके लिए एक आदर्श स्कूल था, आदर्श स्कूल से आप जगदीप धनखड़ ने जो बात कही और कह रहे हैं माफ़ी मांग ले, अरे इनको ये नहीं मालूम, एक सिंपल सी सांसद जो चुन करके नहीं आई, जो चुन करके नहीं आई, इस देश में कोई आपका योगदान बड़ा नहीं, एक से एक सांसद हैं। आप स्मृति ईरानी देख लिए, उसने भी काम किया। ममता बनर्जी ने जितना बंगाल के लोगों से जुड़ी, आप कहाँ? आप तो बस खाली नेताजी की वजह से नेताजी का ये कह दें। अच्छा, अब आइए इनकी अभिनेत्री की बता दें। इनकी मैं आपको एक बात बता रहा हूँ, शोले फिल्म में शत्रुघ्न उन्होंने शोले फिल्म में धर्मेंद्र ने एक कंडीशन रखी थी कि किसी भी उसमें हेमा मालिनी के सामने संजीव कुमार ना आए, क्योंकि एक कंपटीशन चल रहा था संजीव कुमार उनमें इनको लेके, उसमें ये भी इनका ही बड़ा रोल था कि ना आए, ये ज़बरदस्ती की। आपको उस फिल्म से ये हाईलाइट हुई। ऐसा नहीं इनको छह छह अमिताभ मिल गए, उनको हेमा मालिनी मिल गए, मगर वो इज्जत नहीं, ये प्रमोटेड नहीं है, इनको हमेशा बैकिंग रही है, ओरिजिनल नहीं है। ऐश्वर्या राय अपने दम पर आई है, गरीब घर की बहुत रईस की नहीं, इनके पीछे बैकिंग रही नेहरू परिवार की। अमिताभ बच्चन, ये कटु सच है, चूँकि एक ही परिवार था नेहरू जी का और अमिताभ बच्चन, इनको बैकिंग नहीं, इधर नेताजी की रही। और ये इस तरह अध्यक्ष के लिए कह रहे हैं माफ़ी मांग ले, क्यों अध्यक्ष माफ़ी मांग ले? इनका असल में आपको बताना है, इनके लास्ट सांसदीय सपा ने रो करके टिकट दिया, हर सांसद इनसे नाराज़ था। ये जनेश्वर मिश्र जी को जनेश्वर कह के बुलाती थी, जनेश्वर मिश्र जी को, जिनके नेताजी तक पैर छूते थे, हमेशा अखिलेश उनके पैर छूते थे। आज अखिलेश को बनाने वाले जनेश्वर हैं, मगर कभी अखिलेश ने इनसे कभी भेदभाव नहीं रखा, डिम्पल ने कभी कोई भी इन्होंने काम नहीं किया। अध्यक्ष क्यों माफ़ी मांगे, ये बेहद है, इनको स्पष्ट है कि रियल लाइफ और रियल, और लगातार ये कह रहे हैं ये सेलिब्रिटीज़ नहीं है, अध्यक्ष सेलिब्रिटीज़ हैं, ये india की सेलिब्रिटीज़ नहीं थी। इसके अलावा आपको बता रहे हैं, जब सपा की गवर्नमेंट थी, केंद्र में यूपीए की थी, तो इन्होंने एक सबसे बड़े प्राइस के लिए रिकमेंडेशन कराई थी। और नेताजी, नेताजी चूँकि एक दानी व्यक्ति थे, वो कुछ कहते नहीं थे, वो कुछ। और इनके लाइफ में जो सबसे बड़ा योगदान है वो अमर सिंह का, अमर सिंह का नाम नहीं लेती, अमर सिंह ने इनसे माफ़ी भी मांगी थी। कुल मिला के ले कहना नहीं चाहिए, ये लेडी महत्वाकांक्षा है। और आप समझ ले एक दस दिन के अंदर तीन बार बोलना ये इनका ओवर है, इनके बोलने पे वो कर देना चाहिए। इनको सदन में बोलने पर ये सपा के सदस्यों को चुनना चाहिए। एक से एक अच्छे मुद्दे हैं, उनको आने दीजिए। ये समाजवादी पार्टी में इनका कोई योगदान नहीं है, ये सिर्फ ये इनका एक सम्मान है। और याद रखिएगा, ऐश्वर्या राय की शादी अमिताभ बच्चन के लड़के से हुई थी, ना कि जया बच्चन के लड़के से। ये भी ये ध्यान रखें, ये अमर सिंह ने भी बात कही थी। ये अमिताभ बच्चन की वजह से जानी जाती हैं, कोई ऐसा नहीं ममता बनर्जी से भी राज्यसभा चाह रही थी, उधर से नहीं, अब ये चाहे नहीं इनको कोई बहुत बड़ी सेलिब्रिटीज, तो ये होने वाला नहीं। ये काम करें, बातें कम। ये जो संसद में इस तरह की बातें बाथरूम के लिए आप उनसे कह रही हैं, राज्यसभा के अध्यक्ष से, आप वहाँ के मैनेजर या केयर टेकर से कहती है आप राज्यसभा सदस्य हैं, आप उसके लिए बहस कर लें। बहुत गलत बात है ये कि बाथरूम के लिए वहाँ पे समय वक्त जाए कि करोड़ों रुपया खर्च होता है, और इनके बोलने पर समाजवादी पार्टी इनसे कहे, और अगर इनका यही है तो इनको क्या करना चाहिए, रिजाइन कर दे। और एक बात इनकी सही है कि हर जो महिला है वो आदमी के नाम से ही जानी जाती, ये कुछ ऐसा करें कि हर लेडीज़ अपने नाम से जानी जाए। इनके पास पैसा बहुत है, अगर ये लेडी आ जाए, आपको बता रहे जो लड़कियां जो ओलंपिक में एशियाड में जा रही, उस पर अगर खर्च कर दें ईमानदारी से, पूजी जाएंगी, इनको जो सेंट्रल का प्राइज़ मिला है वो मिल के रहेगा। मगर ये नहीं सिर्फ आपने थोड़ा सा बोल दिया वहाँ का बाथरूम गंदा है, और कोई नहीं कह रहे, यही कह रहे, सिर्फ ये हाईलाइट होना, अपने मुँह मियाँ मिट्ठू बनना, कुल मिला के Jaya Bachchan is not correct in this time.
फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के अजय पत्रकार जी ने अपनी राय रखी है और इनका कहना है कि जिस तरीके की बातें जया बच्चन की ओर से राज्यसभा में बोली जाती है उनकी बातों का कोई ज़्यादा महत्व नहीं होता, बस वो खुद को हाईलाइट करने के लिए इस तरीके का मुद्दा उठाती हैं, फिर चाहे वो नाम का मुद्दा हो या फिर सभापति के टोन का मुद्दा हो। लेकिन जो असल मुद्दे हैं उससे जया बच्चन कोसों दूर रहती हैं और अब तो इनके बोलने पर भी राज्यसभा में बैन लगा देना चाहिए। फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के आपकी क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।